हेलो दोस्तों, नमस्कार, जय श्री राम सभी को। डेली स्टॉक फंडामेंटल एनालाइज में आपका स्वागत है। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो शानदार वीडियो का सभी से रिक्वेस्ट है, वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो जैसा कि आपको पता है, Bharti Airtel का हम फंडामेंटल एनालाइज करने वाले हैं। कंपनी किस सेक्टर की है, जैसा कि आपको पता है कंपनी है टेलीकॉम सेक्टर की। कंपनी का शेयर प्राइस है बारह सौ छत्तीस, जो कि फिफ्टी टू वीक का हाई है। अब जानते हैं कंपनी की स्ट्रेंथ के बारे में, जो कंपनी की ताकत है। कंपनी ने पिछले तीन वर्षों में पच्चीस पॉइंट चौरानवे परसेंट की अच्छी लाभ वृद्धि दर्ज की है। कंपनी ने पिछले तीन वर्षों में पंद्रह पॉइंट संतानवे परसेंट की अच्छी राजस्व वृद्धि दर्ज की है। नेक्स्ट, कंपनी ने पिछले पाँच वर्षों में चालीस परसेंट, चालीस पॉइंट बासठ परसेंट का प्रभावी औसत ऑपरेटिंग मार्जिन बनाए रखा है। नेक्स्ट है, कंपनी के पास दस पॉइंट तिरपन दिनों का कुशल नकद रूपांतरण चक्र है। अगला है, कंपनी की प्रमोटर की हिस्सेदारी चौवन पॉइंट सत्तावन परसेंट है। जैसा कि आपको दिख रहा है स्क्रीन पर, यह है कंपनी की ताकत। अब जानते हैं हम Bharti Airtel के आज के करंट शेयर प्राइस की वैल्यू। तो जो बारह सोलह रुपये पे स्टॉक ट्रेड कर रहा है, दो रुपये नब्बे पैसे का गेन है आज के दिन में, पॉइंट टू फोर परसेंट की तेज़ी है, जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा है। अब जान लेते हैं कंपनी के पाँच साल के शेयर प्राइस की चार्ट। जैसा कि आपको दिख रहा है, नौ सौ पंद्रह रुपये का गेन दिया हुआ है शेयर ने, तीन सौ पाँच परसेंट की तेज़ी पाँच साल में आपको देखने को मिलेगी Bharti Airtel में। अब जानेंगे कंपनी के और इम्पोर्टेंट फंडामेंटल के बारे में। जैसा कि आपको दिख रहा है कंपनी की वीकनेसेस क्या क्या हैं, ये भी जान लेते हैं। तो कंपनी की सीमा है, पिछले तीन वर्षों में कंपनी का आर ओ ई ग्यारह पॉइंट चौदह परसेंट का ख़राब रहा है। अगला है पॉइंट, कंपनी ने पिछले तीन वर्षों में R O C E, R O C E है तीन दशमलव पंद्रह परसेंट का कम रहा है, जैसा कि आपको देखने को मिल रहा है। अब जानेंगे कंपनी की सेल्स ग्रोथ के बारे में। कंपनी ने पिछले चार पाँच सालों में कितनी सेल्स ग्रोथ की हुई है, जैसा कि आपको देखना है, देखने को मिल रहा है पिछले एक साल में सेल्स ग्रोथ है उन्नीस परसेंट के आसपास, पिछले तीन साल में ग्रोथ है पंद्रह परसेंट के आसपास और पिछले पाँच साल में ग्रोथ है नौ परसेंट के आसपास। कंपनी का प्रॉफिट देखने को मिलेगा, पिछले एक साल में नाइन्टी सेवन परसेंट का प्रॉफिट है, पिछले तीन सालों में पच्चीस परसेंट का प्रॉफिट है और पिछले पाँच सालों में ख़राब दो सौ दो परसेंट का निगेटिव आपको देखने को मिलेगा, प्रॉफिट लॉस देखने को मिलेगा, एक तरीके से ये कह सकते हैं। अब चलते हैं कंपनी के प्राइस चार्ट के बारे में जान लेते हैं। जैसा कि आपको देखने को मिलेगा कंपनी की प्राइस चार्ट आपको देखने को मिलेगी दो अप्रैल दो हज़ार तेईस में आठ सौ रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा था और वहीं हाल ही में फरवरी दो हज़ार चौबीस में आपको बारह सौ रुपये के आसपास टच होते हुए शेयर ने देखने को मिला है। अब जान लेंगे कंपनी के टॉप होल्डिंग्स के बारे में, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है शेयर होल्डिंग पैटर्न्स। प्रमोटर की होल्डिंग है चौवन पॉइंट सत्तावन परसेंट के आसपास, वहीं एफ I I की होल्डिंग है बाईस पॉइंट उनहत्तर परसेंट के आसपास, वहीं डी I I की होल्डिंग है उन्नीस पॉइंट इकसठ परसेंट के आसपास, वहीं पब्लिक की होल्डिंग है तीन पॉइंट तेरह परसेंट के आसपास। अदर की होल्डिंग अभी ज़ीरो है। अब चलते हैं, अब जान लेते हैं कंपनी के मेन मूलभूत तत्वों के बारे में, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। आइए जानते हैं। सभी से रिक्वेस्ट है वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो मार्केट कैप कितना है? सात लाख सैंतालीस हज़ार पाँच सौ पंद्रह करोड़ के आसपास। पीई है एक सौ पैंसठ करोड़ के आसपास। डिविडेंड है zero point three two percent के आसपास। डेट है एक लाख चालीस हज़ार करोड़ के आसपास। वहीं सेल्स ग्रोथ आपने को देखने को मिलेगी बीस परसेंट के आसपास की सेल्स ग्रोथ है पिछले एक साल में। इंटरप्राइजेज वैल्यू है जैसा कि आपको देखने को मिल रहा है आठ लाख छियासी हज़ार सात सौ तेरह करोड़ के आसपास। पीवी है eight point eight five percent के आसपास। बुक वैल्यू है one thirty nine point seven two seven two percent के आसपास। प्रमोटर की होल्डिंग है fifty four four point fifty seven percent के आसपास। R O E minus point one two percent के आसपास। नंबर ऑफ शेयर है सिक्स थाउजेंड फोर करोड़ के आसपास। जैसा कि आपको देखने को मिल रहा है फेस वैल्यू है फाइव के आसपास और कैश है one thousand four hundred forty three crore के आसपास। और वही ई पी एस है seven point four seven percent के आसपास। आर ओ सी है seven point eight six percent के आसपास। ये इसकी कंपनी के इम्पोर्टेंट फंडामेंटल्स मूलभूत तत्व हैं, ये देखने को मिल रहा है। आप सभी से रिक्वेस्ट है, अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। ऐसी ही फंडामेंटल एनालाइज वीडियो आपको आगे भी मिलती रहेंगी। Thank you so much for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टिल देन बाय।